दोस्तों, आज इस वीडियो में हम उज्जैन के बारह दर्शनीय स्थलों के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। ये है रामघाट, ये है भर्थरिगुफा उज्जैन, यह है गढ़कालिका माता उज्जैन, यह है काल भैरव, ये सिद्धवट उज्जैन, ये मंगलनाथ मंदिर, ये संदिपणी आश्रम, ये राम मंदिर उज्जैन, विक्रमादित्य मंदिर उज्जैन, हर सिद्धि माता मंदिर, महकालेश्वर मंदिर, ये बड़ा गणेश मंदिर। तो चलिए उज्जैन नगरी की सैर करके या करने के लिए चलती है। ये महकालेश्वर मंदिर, यहाँ पे जाके एकदम मन प्रसन्न होता है। ये भव्य दिव्य मंदिर है। एक राक्षस ने यहाँ उत्पात मचाया था तो भगवान शिव उसका काल बनकर यहाँ आए थे और उनका विनाश किया। तो लोगों ने आग्रह किया कि आप अंतकाल तक यहीं रुकिए, तो भगवान यहाँ पे स्थापित हो गए। तो कहते हैं कि कोई भी राजा यहाँ रात गुजार नहीं सकता, अगर वो रात यहाँ पे गुजारता है तो कुछ अनहोनी हो जाती है। ये बडा गणेश मंदिर, इस मंदिर में स्थापित गणेश मूर्ति विश्वम्भर गणेश जी की बड़ी भव्य दिव्य मूर्ति है। इसमें जो जो जल मिलाया है वो अलग अलग तीर्थ स्थानों से और मिट्टी भी अलग तीर्थ स्थानों से लाई है। तथा इसमें गुड़, मेथी दाना, सीमेंट, चूना और इतर सामग्री मिलाई है, इसलिए ये बड़ा जागृत देवस्थान है। ये हरसिद्धि माता मंदिर ये गुजरात और उज्जैन दोनों में है। ऐसी कथा है कि ये हरसिद्धि माता का मंदिर गुजरात में भी है। सम्राट विक्रमादित्य ने उनको प्रसन्न करके उज्जैन लाया था। तब देवी ने कहा था कि मैं दिन के समय गुजरात में रहूँगी और रात के समय यहाँ पे उज्जैन में रहूँगी। मान्यता है कि तभी से यहाँ पे देवी रात के समय यहीं रहती है और रात दिन में गुजरात में रहती है। तो ये विक्रमादित्य मंदिर ये भी उज्जैन में ही है। सम्राट विक्रमादित्य इस देवी के परम भक्त थे। हर साल अपना सिर काटकर देवी के चरणों चरणों में अर्पण करते थे और हर बार उनका सिर फिर से जुड़ जाता था। ग्यारह बार ऐसे हुआ, फिर बारहवीं बार उनका सिर नहीं जुड़ा और उनका अंत हो गया। तो यहाँ पे ग्यारह मुंड है, मतलब उनके सिर है। अभी भी यहाँ है, कुमकुम लगा के रखा जा रखे हैं, तो इसे ग्यारह मुंड कहते हैं।
और ये देवी के परम भक्त थे। अगला है रामघाट। जब भगवान राम वनवास में थे तब उन्हें अपने पिता के मृत्यु का समाचार मिला। तब भगवान राम ने इसी घाट पे अपने पिता का तर्पण किया था। बारह साल में एक बार यहाँ कुंभ मेला लगता है। श्रद्धालु यहाँ आके स्नान करके भाव भक्ति से पूजा पाठ करते हैं और दर्शन लेते हैं। यहाँ पे एक शिवलिंग भी है, बड़ा ही पावन शिवलिंग है। कहते हैं कि इस शिवलिंग के दर्शन करने से ही सौ पुण्यों का फल मिलता है। यह है राम मंदिर, राम मंदिर उज्जैन। यहाँ भगवान राजा राम के स्वरूप में दर्शन देते हैं। यहाँ भगवान राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी की भी मूर्ति है, उनके यहाँ पे दर्शन हो जाते हैं। तो ब-, बड़ी ही दिव्य मूर्ति है। यह है संदिपणी आश्रम। जब स-, श्री कृष्ण जी गुरुकुल में थे तो यहाँ उन्होंने शिक्षा प्रदान की थी। पाँच हजार साल पुराना यह आश्रम है। भग-, भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ चौसठ कला विद्या का शिक्षा यहाँ पे ली थी। तो यहाँ पे सारे चौसठ कला विद्या का चित्रित वर्णन किया है। तो ये आश्रम में आप अवश्य भेंट दीजिए और ये चौसठ कला का दर्शन ले सकते हैं। यह है मंग-, मंगलनाथ मंदिर। यह मंगल ग्रह का बहुत बड़ा मंदिर है। इनके बाजू में उनकी माता का मंदिर है। ये जागृत देवस्थान है। जिनके भी कुंडली में मंगल दो, मंगल दोष होता है वे लोग यहाँ आते हुए पूजा पाठ करते हैं और मंगल दोष खत्म होता है। ऐसे मान्यता है कि जिनके भी कुंडली में मंगल ग्रह, ग्रह का दोष है तो यहाँ पे नष्ट होता है। तो पति पत्नी और लोग यहाँ पे आके मंगल दोष की पूजा करते हैं। यह अगला है सिद्धवट। ये बहुत बड़ा वट वृक्ष है। मान्यता है कि माता पार्वती ने ये वटवृक्ष लगाया, इसलिए श्रद्धालु भारी संख्या में यहाँ पितरों के लिए पूजा पाठ और तर्पण करने के लिए यहाँ आते हैं।
यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग आते हैं और अपने पितरों का तर्पण करते हैं। यह है अगला महाकाल मंदिर। ये मंदिर तांत्रिक लोगों ने बनवाया था। यहाँ पे बाकी लोगों को आने की अनुमति नहीं थी, सिर्फ तंत्र मंत्र करने वाले ही यहाँ आते थे। पर अब सभी लोगों को अनुमति है, सब लोग यहाँ पे आके दर्शन कर सकते। यह महाकाल बाबा को मदिरा का भोग लगाया जाता है और वो प्राशन भी कर लेते हैं। आप यहाँ आकर साक्षात्कार ले सकते हैं, आपको साक्षात्कार हो जाएगा। तो बहुत ही जागरूक देवस्थान है। तो ये अगला है गढ़कालिका माता। ये गढ़कालिका माता हरसिद्धि देवी माता पुराणों में ऐसा उल्लेख है कि जब माता सती ने आ, सती माता सती के शरीर के अंश अर्थात
हाथ की कोहनी यहाँ पर गिरी थी।
तो ये दो शक्तिपीठ यहाँ पे है। इसी मंदिर के निकट गणेश जी का प्राचीन मंदिर है और हनुमान जी का भी मंदिर है। विष्णु जी की अंतर्मुख मूर्ति है और खेत के बीचों बीच भैरवनाथ का स्थान है। यह है भर्तरी गुफा। यहाँ पे एक बड़ी गुफा है, इसलिए यहाँ इसे भर्तरी गुफा कहा गया है। उज्जैन के महाराज भर्तरी के संत बनने की यह कथा है कि उनके पत्नी रानी पिंगला के विवाह के कारण उन्होंने अपना सारा राजपाट अपने भाई सम्राट विक्रम विक्रमादित्य को देके गुरु गोरखनाथ के शिष्य बन गए थे। इनमें से कौन से स्थान को स्थान के आपने दर्शन किए हैं कमेंट में ज़रूर बताइए, और नहीं किए हैं तो अवश्य जाकर दर्शन कर सकते। तो ये थे उज्जैन के बारह स्थलों के वर्णन। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये स्थल कुछ शहर के अंदर है, कुछ शहर के बाहर है। तो आपने कौन कौन से स्थल को भेंट दी है कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर न, नहीं गए तो ये बार ज़रूर जाइए। महाकालेश्वर महाकालेश्वर का भव्य दिव्य मंदिर आपको ज़रूर देखना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकॉन प्रेस करना मत भूलिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching my video.